बिस्म्राइब अख्मान परहीम अस्टामौलेकूम दोस्तों शाजेवली एक बार पिर से आपके साथ पाकिस्तान अब मुकाबला इंग्लेंड दूसरा ओडियाई आज खेला जा रहा है और इस मैच के लिए शूर बलिक अवेलिबल ते जो टीम को छोड़कर गहते हैं अपन हारिस सुहेल जो नमबर चार पर परफॉर्म कर रहे हैं और बात यह हो लिए कि अगर हफीज वापस आते हैं और हफीज को टीम में लाना भी जरूरी है कि टीम बैलन्स के लिए आपके पास शदाब वैसे ही नहीं हफीज होंगे तो आपके लिए बालिंग भी करेंगे आपके आउटसेंडिंग उनका रेकॉर्ड रहा है तीम कृफ्टीज हैं दो सेंचरीज हैं पांच पांच इनिंग उनकी ऐसी इनिंग में उन्होंने पच्छा से जाहिजरान स्कोर की हैं फिर एक में थर्टीज में नॉट आउट रहा है और पिछला मैश तो वो नॉट परफॉर्म कर दिया है तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हारे सुले को बाहर निकाला जाए फिर अगर हम शोय मलक की परफॉर्मस देखते हैं पिछले 25 बंडे मैचेस में सिलिफ और सुलिफ तीन पच्छास हैं जी हां पिछले 25 बंडे इंटरनाशनल में सिलिफ और सिलिफ तीन पचास है शोय मलक के में यह नहीं कहता कि उन्हें निकाल दिया जाए टीन से वगर उनकी परफॉर्मस को भी तो रिव्यू करना चाहिए कैसे सीनियर होना आपके केलने का क्राइट लिया है यहां मौमद हफीज सीनियर इसलिए टीमें वापस है नमबर चार पर हफीज नमबर चे पर भी केर सकते हैं और मेरी नजर में यह मुझे टाई नजर आ रहा है यह शोय मलक और मौमद हफीज के दरम्या नजर आ रहा है क्योंकि आपके ओपनर सेटेल है कोई ओपनर प्रफॉर्म नहीं करता आपके आपके आपश आपिदली बैठे में फिर फिर ऑए नमबर चे की पोजिशन जिसके यहां तो मौमदह अफीज केर सकते हैं यह फिर ¿मलक यह मलक के डिर सकते ही हालिस पालिस के पपर पार बहुत अच्छी है वो मुझे बहार होते बहुतें नहीं दिखाई देते इसके रावा कर नीचे रेखते हैं, तो इमार वसीम साथ पर हैं, हाँ, एक ये सिट्विशन हो सकती है, कि सप्राज अपने आपको साथ या आठ पर कर दें, और पिर मले के आफीज में से एक को बाँच पर कर दें, और एक को छे पर कर दें, तो ये हो सकता है, लेकि इसमें आ